रॉबर्ट ओपेनहाइमर अमेरिका के थ्योरेटिकल फिजिक्स के विद्वान थे। इसके अलावा उन्हें एक बुद्धिजीवी और नेतृत्वकर्ता के रूप में भी जाना जाता था। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान न्यू मैक्सिको में लॉस अलामोस लेबोरेटरी के डायरेक्टर के रूप में ओपेनहाइमर ने मैनहट्टन प्रोजेक्ट का नेतृत्व किया था। इस प्रोजेक्ट का मकसद नाजी जर्मनी से पहले परमाणु बम बनाना था। ओपेनहाइमर का जन्म 1904 में न्यूयॉर्क में हुआ था। वो जर्मन यहूदी माता पिता के संतान थे। बचपन से ही रॉबर्ट ओपेनहाइमर को पढ़ाई और नई चीजों को जानने समझने का शौक था। नौ वर्ष की उम्र में ही वो ग्रीक और लैटिन चिंतन साहित्य पढ़ते थे। उनकी यही दिलचस्प उन्हें भगवत गीता तक लेकर गई थी, जिसे पढ़ने और समझने के लिए उन्होंने संस्कृति भाषा सीखी। परमाणु युग की शुरुआत 16 जुलाई 1945 को हुई थी। इस दिन पहले परमाणु बम का परीक्षण लॉस अलामोस से लगभग 340 किलोमीटर दक्षिण में किया गया था, जिसे ट्रिनिटी टेस्ट के रूप में जाना जाता है। इस परमाणु बम परीक्षण के एक महीने से भी कम समय के बाद अमेरिका ने जापानी शहरों हिरोशिमा और नागासाकी पर 6 अगस्त और 9 अगस्त को दो परमाणु बम गिराया गया, जिससे बहुत विनाशकारी तबाही हुई, जिसमें लगभग दो लाख से ज्यादा लोग मारे गए थे। उस जगह पर आज भी परमाणु बम का असर इन शहरों के लोगों पर दिखता है। इस बमबारी के बाद द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हो गया था। इस घटना के बाद दुनिया में परमाणु हथियार बनाने की होड़ शुरू हो गई, जिसने वैश्विक राजनीति को हमेशा के लिए बदल दिया। वहीं अपने बनाए गए परमाणु बम की क्षमता को देखने के बाद ओपेनहाइमर परेशान हो गए थे। एक समय पर रॉबर्ट ओपेनहाइमर परमाणु हथियारों की रेस के खिलाफ सबसे मजबूत आवाजों में से एक बन गए। साल 1965 में परमाणु बम के पहले विस्फोट पर ओपेनहाइमर ने भगवत गीता का हवाला दिया था। उन्होंने कहा था, विष्णु अर्जुन को मनाने की कोशिश कर रहे हैं कि उन्हें अपना कर्तव्य निभाना चाहिए, और उस दौरान भगवान श्री कृष्ण विराट रूप धारण करते हैं और अर्जुन से कहते हैं कि अब मैं मृत्यु बन गया हूं, अब मैं दुनिया का विनाशक बन गया हूं। रॉबर्ट ओपेनहाइमर ने आगे कहा, आज मैं प्रलय का मूल कारण और महाकाल हूं, जो जगत का संहार करने के लिए प्रवृत्त हुआ हूं। तुम्हारे युद्ध में भाग लेने के बिना भी युद्ध की व्यूह रचना में खड़े विरोधी पक्ष के योद्धा मारे जाएंगे। भगवान श्री कृष्ण ने इसमें खुद को काल बताया है। ओपेनहाइमर ने फैसला किया था कि वो भगवत गीता का अनुवाद किए बिना इसे पढ़ेंगे। ये ग्रंथ संस्कृत में है, इसीलिए उन्होंने संस्कृत भी सीखी थी। ओपेनहाइमर के अंदर मनोविज्ञान की समझ भगवत गीता पढ़ने और समझने के बाद ही अच्छी तरह से विकसित हुई थी। भगवत गीता में निर्दोषों की हत्या या उनका नरसंहार करने का संदेश बिल्कुल नहीं दिया गया है। ऐसे में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद वैज्ञानिक ओपेनहाइमर की सोच में भी बदलाव आया था। उन्हें अपने किए का पछतावा था।